जय माता दी friends, welcome back to my channel. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारी अपनी चैनल vibha's Life में। होप करती हूँ सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, नवरात्रि सबका अच्छे से जा रहा होगा। सो फ्रेंड्स, हम भी आ गए हैं पूजा करके और मेरे यहाँ आप लोगों को पता है मॉर्निंग ड्यूटी चल रहा है, तो वो तो साढ़े छः में ही चले गए ड्यूटी और हम भी अपना पूजा करके आ गए। तो ये आज कल ले आए हरा धनिया और मिर्चा, बोले इसका कचरी बना दो, तो वही हम बना रहे थे। तो फिर, अ, मिर्चा <laughs> पीस चुके थे, तो फिर सोचे आप लोगों के साथ शेयर करते हैं कि मिर्चा और हरा धनिया का कचरी कैसे बनता है। और ये मतलब आप साल भर भी रख सकते हैं। हम पर साल का बनाए हैं, मेरा अभी तक है, तो अभी थोड़ा बचा है, तो इसीलिए बोले कि अभी फिर इस साल बनाओ, अभी चलेगा। गर्मी में बहुत ही बढ़िया लगता है टेस्टी खाने पे। <clears throat> तो आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखिए मिर्चा ले आए थे, जो कि आधा हरा आधा रेड हो चुका था मिर्चा। तो इसको धुल के अच्छे से, अब पानी इसका हम कल शाम को ही धुल दिए थे, तो धुल दिए हैं कल शाम को, तो आज तक पानी पूरा सूख चुका था। तो इसको मिक्सी जार में ये देखिए दरदरा पीस लिए हैं। और ये धनिया भी है, धनिया को भी कल शाम को ही हम धुल के इसको रख दिए थे इसी जाली में, तो इसका भी पानी एकदम अच्छे से निकल चुका है। तो इसको हम काट लिए हैं। अब इसको मिक्सी जार में डाल करके इसको भी इसी तरीके से दरदरा, अ, पीस लेंगे। सो फ्रेंड्स, ये देखिए मेरा धनिया भी एकदम दरदरा हम पीसे हैं, मतलब ज़्यादा इसको हम बारीक, अ, नहीं किए हैं। अब दरदरा पीस दिए ही ये सूख के खुद ही हो जाएगा। तो इसको और ये मिर्ची को थोड़ी देर के लिए हम अभी धूप में रख देंगे।
सो फ्रेंड्स, वो मिर्चा और धनिया को हम रख दिए हैं धूप में एक घंटे के लिए। उसके बाद ये देखिए, ये ले लिए हैं हम अचार का मसाला बनाने के लिए धनिया, और ये सौंफ है, पतला दाना का है, और ये मंगरेल है, अजवाइन है, और ये मेथी है। तो आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा धनिया है, उससे कम सौंफ है और उससे कम मेथी है, मेथी से भी कम, अ, मंगरेल और अजवाइन है। अ, सो इतना है मसाला। अभी इसको हम भून लेंगे। तो ये मसाला आप अचार का भी है, कलौंजी का भी है, मतलब एक मसाला से आप बहुत सारे, अ, अचार तो हर प्रकार का आप बना ही सकते हैं, क्योंकि हर अचार में यही मसाला पड़ता है। और इससे कई ठो आप लोग सब्जी बना सकते हैं। हम लोग बनाते हैं, हम लोग के गांव में यही मसाला पड़ता है कलौंजी में, अचार में। तो बस अपने गांव के तरीके से हम बना रहे हैं और आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं।
तो फ्रेंड्स, यही मसाला हम भून करके हम लोग हर अचार में डालते हैं, मूली का हो, गोभी का हो, मिर्ची का हो, आम का हो, चाहे जो हो, यही मसाला हम लोग डालते हैं। इसमें देखिए थोड़ा जीरा डाल दिए हैं। तो और इसको आप किसी भी सब्जी में भी, कई सब्जी में भी यूज कर सकते हैं कलौंजी बनाने के लिए। करेला, बैंगन, परवर, कुंदरू, आलू, मतलब हर चीज़ का कलौंजी किसी भी चीज़ का बनाइए, यही मसाला यूज करना होता है। और उसके बाद आलू भुजिया में, बैंगन भुजिया में और किसी भी भुजिया में, मतलब सब्जी का कोई भी भुजिया उसमें डाल दीजिए, ये बहुत ही टेस्टी लगता है इस मसाले का स्वाद। तो ये मसाला एक और मतलब सब्जी अनेक तरह का सब्जी हो, किसी भी चीज़ का सब्जी हो, उसमें ये मसाला हर में जाता है और हर में डाल दीजिए, स्वाद को चार गुना नहीं आठ गुना बढ़ा देगा। बहुत ही टेस्टी और यमी मसाला होता है ये। तो अभी इसको हम मसाले को एकदम चटकने तक भून लेंगे। देखिए आपको आवाज़ आ रहा होगा चटकने का। तो ये जब पूरा अच्छे तरीके से चटक जाएगा मेथी, तो इसको बंद कर देंगे। और इसका खुशबू भी बहुत ही अच्छा आने लगता है। जब ये भुन जाता है तो इसका खुशबू भी बहुत ही बढ़िया आता है। सौंफ, धनिया, मेथी, मंगरेल, जीरा का खुशबू बहुत ही टेस्टी होता, मतलब टेस्टी क्या अच्छा होता है। तो अभी ये देखिए मेरा चटक गया है, अभी गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने तक छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद पीसेंगे। और ये रहा धनिया और मिर्ची, इसको तो हम एक घंटा बाद ही धूप में से निकाल, मतलब ला दिए थे, उतार दिए थे धूप से, लेकिन ये देखिए ज़्यादा ही सूख गया। धूप से लेकर आए तो इसको हम रख दिए रूम में, तो पंखा चल रहा था रूम में, तो उससे ये ज़्यादा ही सूख गया। कोई नहीं, इसमें तेल और सिरका डालेंगे तो ये फूल जाएगा। तो देखिए ये मेरा एकदम अचार बनाने के लिए, अचार क्या कचरी बनाने के लिए तैयार है। और ये मसाला भी मेरा ठंडा हो चुका, अब इसको पीस लेंगे। और इसको ज़्यादा बारीक नहीं पीसेंगे, ये इस मसाले को दरदरा ही पीसते हैं। ये देखिए इसको एकदम दरदरा ही पीसे हैं। और ये पैन ले लिए हैं, इसी में हम बनाएंगे ये जो है मिर्चा और धनिया का कचरी, इसको इसी में बनाएंगे। ये बहुत ही टेस्टी होता है। ये खाने में भी कई चीज़ में यूज आज आता है। ये कचरी का जो है आप किसी भी चीज़ में यूज़ ले सकते हैं, लिट्टी में, चोखा में, सब्जी में, दाल में, कैसे भी इसको मतलब यूज़ ले सकते हैं यूज़ में। तो ये देखिए लहसुन, सॉरी लहसुन अभी नहीं डाले हैं, अब डालेंगे। पहले इसमें हम मिर्चा और धनिया मिक्स कर लिए हैं और इसमें अब ये मसाला जो हम बनाए हैं इसको डाल देंगे थोड़ा सा। ये मेरा पंखा चल रहा था ना तो ये बहुत उड़ रहा है, इसलिए इसको आराम से <laughs> डाल रहे थे। तो अभी देखिए मसाला हम डाल दिए हैं लगभग बड़े चम्मच से दो तीन चम्मच, और उसके बाद ये लहसुन डाल दिए हैं कूट करके, एकदम बारीक कूट लिए हैं लहसुन को, बड़े चम्मच का एक चम्मच होगा। और उसके बाद नमक डालेंगे। नमक थोड़ा कचरी हो, अचार हो, जिस भी जो भी चीज़ होता है उसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही पड़ता है। आ, तो ये देखिए हल्दी थोड़ा ऊपर से डाले तो आधा तो उड़ ही गया। <laughs> तो हल्दी भी डाल दिए हैं और उसके बाद अब इसमें हम डाल रहे हैं गन्ने का सिरका। ख़रीदा हुआ बिल्कुल नहीं है, ये घर का बना हुआ गन्ने का सिरका है। तो थोड़ा सा हम इतना ही डाले हैं, इतना में ही बहुत ज़्यादा मतलब खट्टा हो जाएगा और अचार बहुत बढ़िया मेरा कचरी जो है बहुत ही टेस्टी हो जाएगा। तो अभी इसमें और थोड़ा सा डालेंगे हम सरसों तेल। सरसों तेल को हम खौलाए नहीं हैं, कच्चा ही डाल रहे हैं। आप चाहिए तो खौला के एकदम ठंडा करके डाल लीजिए, नहीं तो कच्चा ही डालिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो हम तो कच्चा ही डाले हैं। तो अब कच्चा डाल के अब ये देखिए चम्मच से बिल्कुल नहीं मिलेगा, मिक्स तो होगा ही नहीं एकदम अच्छे से। तो बस वहीं अपना हाथ जिंदाबाद। <laughs> तो हाथ से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। जब तक अचार बनाने में, चोखा बनाने में, ये सब में हाथ ना लगाइए ना, तब तक ये एकदम अच्छा से बनता नहीं है। तो हाथ लगा करके इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। सो फ्रेंड्स, इसको हम आपको इस मसाले का हम यूज़ बता रहे थे और इस कचरी का यूज़ बता रहे थे। कचरी का जैसे दाल है गर्मियों में, जैसे हरी मिर्च और हरा धनिया थोड़ा महँगा हो जाता है, तो इसको आप अगर मान लीजिए नहीं है कभी घर में, तो इसको आप दाल जो है सिंपल दाल बना करके उसमें एक चुटकी दो चुटकी ले करके मिक्स करके खाइए, इसका स्वाद बहुत ही टेस्टी आता है। उसके बाद ये रोटी पे घी ले लीजिए और इसको ले लीजिए, घी के साथ मिक्स करके रोटी से खाइए, उसमें भी बहुत टेस्टी लगता है। उसके बाद इसको आप आलू के जो भुजिया बनाते हैं उसमें डालिए, उसमें भी टेस्टी लगता है। और जो है मकुनी लिट्टी, उसमें भी जब ज़्यादा सामान पड़ता है सारा, तो लहसुन, अदरक, प्याज हेन तेन, उसके साथ इसको मिक्स कर दीजिए थोड़ा सा ले करके, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इतना सारा हम यूज़ बता दिए, जैसे हम आपको पहले ही बताएँ, करेला का कलौंजी, भरवा, बैंगन का भरवा मतलब कलौंजी, भुजिया, करेला का भुजिया, आलू का भुजिया, आलू का कलौंजी, हर किसी चीज़ में भी ये मसाला डालिए, जो मसाला बनाए हैं बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये कचरी भी, कचरी आप चाहे जैसे खाइए बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसको आप साल भर में एक बार अभी इस टाइम में ठंडी में बना के रखिए या इस टाइम में भी बना के रखिए, ये साल भर चलेगा, बिगड़ेगा बिल्कुल भी नहीं। और इसको हम डब्बे में भर दिए। इस डब्बे में हम मूली का अचार रखे थे, तो उसको बस थोड़ा सा बचा है, तो उसको निकाल करके ये डल मतलब इसमें डाल दे रहे हैं। तो ये मेरा अब चलेगा साल भर। ये बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही चटपटा सा होता है। सो फ्रेंड्स, अगर ये आप लोगों को ये मेरा कचरी का रेसिपी पसंद आया है और ये जो हम मसाला बनाए हैं अपने गांव के स्टाइल में, अगर ये मसाला रेसिपी पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और जो नए हैं मेरे चैनल पे, सब्सक्राइब करके आप भी मेरे परिवार में शामिल हो जाइए। मेरा परिवार बिल्कुल नहीं बढ़ रहा है, प्लीज़ यार आप लोग परिवार को बढ़ाइए प्लीज़। मिलते हैं आप लोगों से ऐसे ही अच्छे से नई ब्लॉग में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। जय माता दी माय लवली फैमिली।